हेलो फ्रेंड्स माई नेम इस विकास शुकला आज हम आपको पढ़ाते हैं सॉप्ट्वेर इंजिनरिंग का सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जो आपका हर बार कॉशन पेपर में आपके पूछा जाएगा and that is control flow graph इसको हम लोग cfg भी बोलते हैं एक चीज़ याद रखिएगा cfg के दो full form होते हैं एक होता है control flow graph और दूसरा होता है context free grammar so जब भी यह दो टर्माय आपके cfg तो आप उसको पहले confirm कर लिजेगा कि यह control flow graph के बार में पूछ रहा है या context free grammar के बार में पूछ रहा है तो हम बात करते हैं software engineering में control flow graph means cfg क्या होता है तो इसका पहला point है it is introduced by Francis E. Allen इसके developer का नाम था Francis E. Allen और इसका दूसरा point है the control flow of a program can be analyzed using a graphical representation is called control flow graph यह एक graphical representation होता है जिसके तो हम program को show करते हैं analyze करते हैं किसी भी program को graphical representation के तो analyze करना हम लोग क्या बोलता है control flow graph बोलता है next point है it is process oriented यह process oriented होता है the next point is cfg is a directed graph यह एक directed graph direct graph होता है अब हम बात करते हैं cfg में जो symbols use होते है the symbols of cfg are पहला है for sequence अगर कोई sequence है तो उसके लिए हम लोग क्या यूज़ करते हैं sequence के लिए हम लोग ऐसे करके यूज़ करते हैं सबते पहले node हो गया यह edge हो गई और फिर यह node हो गया simple सा उसके बाद अगर आपके program में if else use हो रहा है तो if else के लिए हम लोग यह symbol use करते हैं अगर आपका if है तो यह हो गया else true और false इसके लिए यह ऐसे यूज़ करते हैं जो आपका यह गोल गोल बना हुआ है circuit इसको अम लोग नोड बोलते हैं और जो arrow है यह आपके आपके यह होते हैं अब अगर program में आपके वाइल लूप यूज़ हुआ है तो वाइल लूप के लिए हम लोग क्या यूज़ करते हैं suppose आपको program क्या हो true है दो हम लोग ने क्या किया पहले यह नोड बन आया node बनाने के बाद हमने उसको गया किया true है तो true है तो नीचे आ गया फिर उसके बाद फिर से उपर गया चैक करेगा true है तो फिर आ गया फिर ऐसे चेक होता चाहिए लूप चलता रहेगा अब सपोस्पोस मालो टूने के बाद आपका आगे यहां से फॉल्स तो फॉल्स के लिए क्या होगा वो यहां पर ना जाके फिर से कैसे आएगा वह एक नए नोड पर जाएगा और यहां पर आपका प्रोग्राम सुच हो जाएगा मतलब कम्प्लीट हो जाएगा यह फॉल्स के लिए हो जाता है फिर इसके बाद हम यूज करते हैं डू वाइल लूप के लिए भी यह है कि पहले क्या हुआ लूप चला प्रू हुआ फिर से वापस टू ऐसे करते करते हैं फिर हम लोग डू वाइल लूप के लिए भी इस सिंबल को यूज करते ह अब हम बात करते हैं इसके example की चिक है बच्चो हाँ तो friends अब अब ये एक example यूज कर रहे हैं जिसमें एक छोटा सा program लिखा हुआ है और इसके लिए हमको क्या बनाना है इसके इस program के लिए हम cfg ड्रॉग करेंगे तो अब सबसे पहले हम इसमें क्या करते हैं हमने इस program में अ पहले से आपके लिए ड्रॉग कर रख्या हुआ है वाइल के लिए यूज करते हैं तो अब पहला है वाइल इस नॉट इक्वल टू बिक अब अगर टू कंडिशन हो रही है तभी नीचे जा रहा है पॉल्स होगी तो कहां पर आजाएगा एक से पांच पर आजाएगा सीध पहले किया एक सीक्वेंस बनाया है अब ने आपको एजो डाइग्राम बनाया हुआ है इसके लिए बना दिया जैसे बना हुआ है एसा बिल्कुल बना दिया वन से डूपे गया अब दूसरे से कहां पर जा रहा है इस एस ग्रेटर दन भी तो एक्वल टू टू ए माइन अ अगर true होता है else मतलब false हुआ तो कहां पर जाएगा b is equal to b minus है तो यह तो पूरा एक ही point हो जाएगा else वाला एक ही भी आ जाएगा तो if मतलब 2 से कहां पर जाएगा 3 में और 4 में यह 3 हो गया अगर true होता है else false के लिए यह आ उगया और 4 हो गया ठिक अब दोनों ही condition में अब यह दोनों कहां पर जाएंगे आपके return नहीं पर जाएगा अगर true होगा तब ही last में जाएगा false होगा तब ही return में जाएगा तो आपने सबसे पहले कहां किया दोनों को 5 से 5 वाले note से कहां किया दोनों के h के तुरू हमने connect कर दिया अब सबसे last में आता है while की condition अगर false होती true वा तो हमने एक sequence पूरा बना दिया अगर false होती तो क्या होता सीधे 1 से हमनों कहां पे आ जाते return ये पे आ जाते है यतना clear है आपको ये बिटा एक छोटा सा example है जिसमें हम एक बार आपको फिर से बता रहे है सबसे पहले हमने क्या किया while के लिए 1 से 2 बनाया क्योंकि condition true हो रही थी तो 1 से true ही तो 2 पे गई अब 2 पे क्या use हो रहा है if a is greater than b इसका मतलब क्या हुआ 2 से हम लोग 3 पे गए और 2 से 4 पे गए कि तो दोनों को हमने किस से connect कर दिया 5 से connect कर दिया हमको याद है if else में हमनों क्या बना रहे थे आप देख रहोगे यह वाला बना रहे थे न यह वाला symbol यूज़ कर रहे थे देखिए आप यह यूज़ हुआ याप पे अब last में आता है शेर करें और सब्सक्राइब करें थैंक यू सो बच बाए टेक केर